Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम Class 12th के फ्लेमिंगो बुक से आंट जेनिफर टाइगर पोएम, जो कि एड्रियन रिच द्वारा लिखा गया है, इस पोएम को पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये जो पोएम है एक महिला के बारे में है जो कि बहुत सारे कष्ट, दिक्कत, परेशानियों से घिरी हुई है और ये तब हुआ जब इसकी शादी हो जाती है। क्योंकि पहले की सोसाइटी जो थी वो male dominating, male dominating society थी और उस सोसाइटी में महिलाओं को किसी प्रकार की आजादी नहीं मिला करती थी। ये उसी चीज को सोच के कुरुस वाला कार्य कर रही है। कुरुस का कार्य मतलब कुरुस लेके जो डिजाइन बनाया जाता है उस तरीके का ये कार्य कर रही होती हैं, नीटिंग जैसा होता है। और उस समय वो सोच रही होती हैं कि जैसे एक टाइगर होता है जितना आजाद होता है, किसी चीज की दिक्कत नहीं होती है, क्या वो लोग आजाद नहीं रह सकते? लाइन में लाइन हम लोग देखते हैं आंट जेनिफर जो है वो जिस टाइगर को बना रही हैं, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वो दीवार के ऊपर से आगे की ओर छलांग लगा रहा है। वे पीले पुखराजों की भांति चमकीले रंग का है। हरे जंगल के निवासी पलक या पट पर आंट जेनिफर द्वारा साक्षात उतारा गया है। वो उन्हें अपने हाथों से बना रही होती है। वो कहती है कि हम इस तरीके की जिंदगी जीना चाहते हैं जिस तरीके का टाइगर जीता है। जैसे अगर टाइगर चल रहा है मदमस्त होके और अगर वृक्ष के नीचे कुछ व्यक्ति खड़े हैं तो उन्हें देख के वो थोड़ा भी डरता नहीं है। वे कहती हैं कि वे बने ठने शौर्यपूर्ण और निश्चितता, सिवालरिक मतलब निश्चितता, इस तरीके से ये जो टाइगर्स होते हैं वो दौड़ा करते हैं और ये एकदम आजाद होते हैं, किसी चीज के बंधक में नहीं होते हैं। क्योंकि इस कविता में जो एडमंड रिच है बता रही हैं कि शादी के बाद वो किस तरीके से बंधक में फंस जाती हैं, लेकिन जब ये, ये कलाकृति बना रही होती हैं तो उस समय सोच रही होती हैं कि काश हमारी जिंदगी भी एक टाइगर जैसी होती, जैसे वो निडर होके साहस के साथ किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं होती है, मदमस्त चलता रहता है, आजादी मिली रहती है, उसे जो चाहिए होता है करता है। काश इस मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी में वो भी ऐसा कर पाती। और कोई भी कार्य करने की अगर बात करें तो एडमंड रिच पॉजिटिव वे में कोई भी कार्य करने की बात कर रही हैं और उसी प्रकार की आजादी वो चाहती है, ना कि नकारात्मक। आंट जेनिफर के जो हाथ हैं वो उस ऊन पे इधर उधर घूम रहे हैं, लेकिन उनकी जो गति है ना, मूवमेंट, वो उतनी स्मूथ नहीं है और प्रयत्नहीन है। आंट को हाथी दांत की सलाइयां खींचने में जो नीडल होता है वो हाथी के दांत की बनी होती है और उसको खींचना, जैसे सिलाई होता है तो सुई धागा डाल के कपड़े में जब हम लोग उस सुई को डालते हैं तो उस नीडल की बात हो रही है जो कि हाथी के दांत से बना हुआ है, उसको भी खींचने में उनको बहुत ज्यादा कठिनाई महसूस हो रही है। उनको ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जो उनके साथ हुआ है और जो मैरिज का बैंड, बैंड यहाँ पे बताया गया है चूड़ी को, शादी के बाद जो औरतें श्रृंगार हेतु लाल चूड़ियां पहनती हैं, उस चूड़ियों की बात बताई जा रही है, वो उनके हाथों में बहुत भारी लग रहा है क्योंकि उनको ऐसा प्रतीत हो रहा है कि शादी उनकी करा दी गई है और अब उनके हस्बैंड जो हैं उनके उसी हाथ पे बैठे हुए हैं। इसका मतलब ये है कि उनका हाथ बंधा हुआ है, वो उतनी आजादी से कार्य नहीं कर सकते। इस पोएम को आप Class 10th के द ट्री पोएम से रिलेट कर सकते हैं क्योंकि उसमें भी दिखाया गया है किस तरीके से मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी में महिलाओं को बाहर जाने से या फिर कार्य करने से वर्जित कर दिया जाता था और फाइनली वो एक घर के अंदर सिमट के रह जाती थी। उसी प्रकार से इसमें भी एड्रियन रिच बता रही हैं कि शादी के बाद जो कंगन उनके हाथों में आ गया है वो ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वो किसी बंधक में आ चुकी हैं, हथकड़ी के समान हो गया है, क्योंकि ऐसा शादी से पहले कभी नहीं हुआ। उस समय किसी प्रकार की कोई बाउंड्री नहीं थी। उस समय बस ये था कि हाँ, जितना भी मौज है, मस्ती है, वो कर लो। लेकिन शादी के बाद ये लाल जोड़ा, ये चूड़ी, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि उनके हाथ पे उनके हस्बैंड का वजन है। आंट कहती हैं कि उनके जो टेरिफाइड हैंड्स है ना, वो उनके दुख भरे जिंदगी की कहानियां सुनाएंगी और तब सुनाएंगे जब इनकी मृत्यु हो जाएगी, क्योंकि जितना हार्डशिप और सफरिंग अपने मैरिड लाइफ में इन्होंने फेस किया था वो शायद ही कोई करे, और ये चीज उनको और उनके पूरे जिंदगी को कुचल के रख दिया था। आंट जेनिफर इस टफ लाइफ के सिकंजे में आ चुकी थी, लेकिन जिस फलक पर जो शेर उन्होंने बनाया था वो बहुत गौरवान्वित होते हुए, निडर होकर छलांग लगाते हुए प्रदर्शित हो रहे थे। और इस ये पोएम एक ही मैसेज हमको दे रहा है कि किस तरीके से मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी के अंदर महिलाएं कुचली जाती थी, उनको अपने सपनों को साकार करने का कोई आजादी नहीं दिया जाता था, और वही स्वभाव, वही हार्डशिप, वही सफरिंग देखते हुए एड्रियन रिच ने ये सारी चीजें लिखी हैं। क्योंकि एड्रियन रिच एक फेमिनिस्ट है और फेमिनिस्ट का काम यही होता है कि जो भी female section of the society में किसी प्रकार की कोई दिक्कतें आती हैं तो उस दिक्कतों को समाज के पटल पे रखती हैं ताकि सब लोगों को इसका अनुभव हो सके और उसका कुछ ना कुछ निवारण किया जा सके। और फाइनली यहाँ पे आपका ये पोयम समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.